Hello guys, welcome back to my channel. जैसा कि दोस्तों आज के इस Video में बताने वाला हूं, अगर दोस्तों आपके फ़ोन में Play Store delete हो चुका है और आपके फ़ोन में Play Store दिख नहीं रहा है तो कैसे दोस्तों आप अपने फ़ोन में Play Store को वापस ला सकते हैं। जैसे कि दोस्तों देख पाएंगे मेरे फ़ोन में यहाँ पर Play Store यहाँ से डिलीट हो चुका है और यहाँ पर आपको Play Store दिख नहीं रहा होगा, तो कैसे दोस्तों आप दोबारा उस Play Store को ला सकते हैं। तो आज के इस Video को लास्ट तक बिना स्किप किए जोर से देख लीजिएगा। तो गाइस क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे यहाँ पर सेटिंग ऐप को ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप का। यहाँ पर आपको ऐप वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर ऐप्स पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऐप मैनेजमेंट का। तो यहाँ पर वो सबसे ऊपर मिल रहा है तो इस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं तो आपके फ़ोन में जितने भी ऐप होंगे यहाँ पर शो हो जाएगा। तो गाइस क्या करना है, यहाँ पर आपको Play Store ऐप को ढूंढ लेना है। या दोस्तों यहाँ पर आपको Play Store ऐप नहीं मिलता है तो यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है, जैसे कि Play Store. यहाँ पर मैं Play Store यहाँ पर सर्च करूँगा तो यहाँ पर आपको Play Store मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर लेना है। गाइस यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारा Play Store है, यहाँ पर डिसेबल हो चुका है। क्या होता है कि दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी आपका Play Store डिसेबल कर देता है, जिससे आपके वहाँ पर फ़ोन में Play Store शो नहीं होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिल रहा होगा अनेबल का, तो यहाँ पर आपको अनेबल पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर अनेबल पर करते हैं तो नीचे आपको मिल जाएगा ऐप अनेबल। दोस्तों अब कुछ ऐसा इंटरफेस मिल रहा होगा। तो गाइस इतना आपको करने के बाद आपके फ़ोन में Play Store वापस आ जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं नीचे की तरफ करता हूँ तो यहाँ पर हमारा जो भी Play Store ऐप है वो वापस देखने को मिल जाएगा, जैसे देख पाएंगे। तो ये दोस्तों इससे ही आपके फ़ोन में किसी ने आपके फ़ोन में डिसेबल कर दिया होगा आपके Play Store को। तो गाइस इस तरीके से दोबारा ला सकते हैं। तो Video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Video को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।